नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 biharjharkhand का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। और देखिए, कल से सितंबर महीने की शुरुआत होने वाली है। 1 सितंबर से कई सारे नियमों में बदलाव होने हैं। हर बार की तरह हर महीने जो बड़े बदलाव होते हैं उसका सीधा असर आपकी खर्च, आपकी जेब पर पड़ता है। तो ऐसे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि सितंबर महीने में कौन से बड़े-बड़े बदलाव होंगे जिसका सीधा असर आपकी जेब पर पड़ेगा। तो कुल 7 ऐसे नियमों में बदलाव की बात कही जा रही है, जिसमें आधार कार्ड से लेकर क्रेडिट कार्ड से लेकर एलपीजी सिलेंडर के दाम से लेकर कई सारे ऐसे बदलाव हैं जो आपसे जुड़े हुए हैं। तो इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। शुरुआत में अगर हम सबसे पहले बात करें तो देखिए, एलपीजी सिलेंडर के जो दाम हैं उसमें भी बदलाव होने की संभावना जताई जा रही है। तो हर महीने एलपीजी सिलेंडर के सिलेंडर के दाम में बदलाव देखा जाता है। कमर्शियल गैस सिलेंडर से लेकर रसोई गैस के दाम में बदलाव होता है। कई बार तेल कंपनियां दाम में इजाफा करती हैं तो कई बार कटौती करती हैं। ऐसे में इस बार भी एलपीजी के दाम में बदलाव हो सकता है। पिछले महीने कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम करीब साढ़े आठ रुपए बढ़े थे, जबकि जुलाई में दाम में करीब तीस रुपए की कमी आई थी। फर्जी कॉल से जुड़ा नियम भी बदल सकता है। तो कल से फर्जी कॉल और मैसेज पर लगाम लग सकता है, क्योंकि ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश दिया है कि वे फर्जी कॉल और फर्जी मैसेज पर लगाम कसें और इसके लिए ट्राई ने एक सख्त गाइडलाइन भी जारी की है। ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों से कहा है कि 30 सितंबर तक 140 मोबाइल नंबर सीरीज से शुरू होने वाली टेली मार्केटिंग कॉल और कमर्शियल मैसेजिंग को ब्लॉकचेन बेस्ड डीएलटी यानी डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म पर शिफ्ट कर दिया जाए। एटीएफ और CNG-PNG के रेट में भी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। एलपीजी सिलेंडर के साथ ही हर महीने ऑयल मार्केट कंपनियों की तरफ से हवाई ईंधन यानी एयर टरबाइन फ्यूल एटीएफ और CNG-PNG के दाम में भी बदलाव किया जाता है। बात अगर क्रेडिट कार्ड के नियम में बदलाव की करें तो एचडीएफसी बैंक ने यूटिलिटी ट्रांजैक्शन पर रिवॉर्ड पॉइंट की लिमिट तय कर दी है। ये नियम 1 सितंबर यानी कल से लागू होगा और इसके तहत कस्टमर्स इन ट्रांजैक्शंस पर हर महीने करीब 2000 पॉइंट्स तक ही पा सकते हैं। थर्ड पार्ट ऐप से एजुकेशनल पेमेंट करने पर एचडीएफसी बैंक को रिवॉर्ड नहीं देगा। सितंबर 2024 से IDFC First Bank credit card पर देय न्यूनतम राशि को कम कर देगा। पेमेंट की तारीख भी 18 से घटाकर 15 दिन कर दिया जाएगा। और इसके अलावा 1 सितंबर 2024 से यूपीआई और बाकी प्लेटफॉर्म पर पेमेंट के लिए रुपए क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करने वाले ग्राहकों को बाकी पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर के क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करने वालों के समान ही रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। अगर हम महंगाई भत्ते की बात करें तो हो सकता है कि इस बार केंद्र सरकार की तरफ से आपको कुछ बड़ा तोहफा भी मिले। महंगाई भत्ते में थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है और ये तोहफा आने वाले दिनों में आपको मिल सकता है।
सितंबर में केंद्र सरकार कर्मचारियों के लिए बड़ा ऐलान कर सकती है। उम्मीद की जा रही है कि सरकार कर्मचारियों के लिए तीन महँगाई भत्ते में इजाफा करेगी। अभी सरकार कर्मचारियों को महँगाई भत्ता डीए पचास फ़ीसदी दिया जा रहा है, जबकि तीन फ़ीसदी की बढ़ोतरी के बाद ये तिरपन प्रतिशत हो जाएगा। इसी के साथ ही अगर हम आधार कार्ड की बात करें तो देखिए अभी तक आधार कार्ड को आप फ्री में अपडेट करा लेते थे, लेकिन हो सकता है कि अगले महीने से इसमें कुछ चार्जेस भी एड ऑन हो जाएँ, इसको लेकर भी बदलाव किए जा सकते हैं। फ्री में आधार कार्ड अपडेट करने की आखिरी तारीख 14 सितंबर तक तय की गई है। इसके बाद आप आधार से जुड़ी कुछ चीजों को फ्री में अपडेट नहीं करा पाएँगे। 14 सितंबर के बाद Aadhaar Update करने के लिए शुल्क देना होगा। हालाँकि पहले फ्री में Aadhaar Update कराने की लास्ट डेट जो है वो 14 जून 2024 थी, जिसे बढ़ाकर 14 सितंबर 2024 किया गया था। स्पेशल एफडी में निवेश से जुड़े नियम में भी बदलाव हो सकता है। आईडीबीआई बैंक ने स्पेशल एफडी 300 दिन, 375 दिन और 444 दिन के टेन्योर की डेडलाइन 30 जून से बढ़ाकर 30 सितंबर कर दी है। इंडियन बैंक ने भी 30 दिन की 300 दिन की स्पेशल एफडी की डेडलाइन बढ़ाकर 30 सितंबर तक कर दिया है। वहीं पंजाब एंड सिंध बैंक की स्पेशल एफडी की डेडलाइन 30 सितंबर है। SBI Amrit Kalash special FD scheme की डेडलाइन भी 30 सितंबर ही रखी गई है, यानी सितंबर के बाद इन एफडी स्कीम में निवेश नहीं होगा। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो अगले महीने यानी कि कल से ये सात बड़े बदलाव किए जाने हैं और इसलिए आपको इसका खास ध्यान रखना है क्योंकि इसका असर सीधे आपसे जुड़ा हुआ है। और बड़े अपडेट्स के लिए देखते रहिए News18 biharjharkhand.